हेलो अब्रिवन आज की वीडियो में आप देखेंगे एमाजन के एकदम लेटेस्ट किचन एंड होम डिकोर आइटम जिन्हें आप एमाजन शॉपिंग एप से बाइ कर सकते हैं लिंक और प्राइस के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर लीजे और अगर चैनल प लगाना भी काफीजूब काफी आउसा सकता है अगर सकता है और इसको डेकुरेट करने के लिए इसतरा से यह स्टीकर आप इस पर चिपका सकते हैं काफी रिजन इबल प्राइजिस में आपको मिल जाएंगे और घर के लाइकदम छेंज कर देते हैं भ्सट खाना पकाते बर्नल प्रोटेक्टर ले सकते हैं और यह गैस पर काफी एजली स्टिक हो जाता है अगर कहीं पे पिकनिक जाना हो या पिर आपको आफिस जाना हो तो इस तरह से यह सेलफी स्टिक काफी यूसफल रहता है इसको एसमबल करना भी काफी एजी है और आप इसको अपने हैंड बैग में भी एजली रख सकते हैं इस शॉपिंग बैग में बहुत सारा स्पेस है आपकी शॉपिंग के सारा सामाइन इसमें आ जाएगा और इसको कैरी करना काफी एजी है और इसमें वील्स भी दिये हुए है वेजिटेबल्स चॉप करना हो या और आपको कीमा बनाना हो तो इस वेजी टेबल्स चॉपर में मिंटों में ये काम हो जाता है बहुत ही पावरफुल मोटर इसका है और काफी रीजनिबल प्राइज में आपको ये मिल जाएगा नेक्स्ट है ये डिश स्टोरेज रैक अगर किचन में कम स्पेस है तो आप इ घर पर ये आप बाजार जैसा पॉपकॉर्ण तयार कर सकते हैं और इसको यूज करना भी काफी इजी है खाने को ग्रिल करने के लिए इस तरह से ये बार्बीक्यू ग्रिल मशीन आ जाएगी इलेक्ट्रोनिक है इसमें आप वेज और नॉन्वेज दोनों तरह की चीजों को ग्रिल कर सकते हैं और इसको यूज करना भी काफी इजी है बहुत सारे अंडो को एक साथ स्टोर करने के लिए इस तरह से ये एक होल्डर आ जाता है इसमें एक साथ काफी अंडे आ जाएंगे और आप इसको फ्रिज में भी और्गनाइज कर सकते हैं उनली वन नाइटी ना या फिर bathroom के लिए यूस कर सकते हैं। बहुत ही useful है ये storage rack अगर बातरूम में कम storage है तो उसके लिए एकड़म perfect रहती बहुत ही कम जगह में ये आजाती हैं और बहुत सारा सामान इस पर आफ रख सकते हैं। किचन को क्लीन रखने के लिए और एकदम नया लुक देने के लिए इस तरह से ये एंटी स्लिप मैट आ जाता है, बहुत सारे कलर और डिजाइन में ये मिल जाता है फ्रिज पर अक्सर बहुत सारी डस्ट और गंदिगी हो जाती, उसकी प्रोटेक्शन के लिए इस तरह से ये फ्रिज कवर आ जाता है और इसमें पॉकेट भी दी हुई है तो इसमें बहुत सारा सामान आप रख सकते हैं बेडरूम या फिर किचन बातरूम कहीं पर भी आप इस तरह से LED लाइट का यूज कर सकते हैं इसको आप बेड की साइड में भी लगा सकते हैं घर को एकदम नया लुक देने के लिए और तूटी पूटी दरारों को रिपेयर करने के लिए इस तरह से ये 3D वाल पेपर का यूज किया जा सकता है इसको वाल पर स्टिक करना काफी इजी है आप इसको सीलिंग पर भी यूज कर सकते हैं बहुत ही मजबूती से ये स्टिक हो जाता है और एकदम नया सा लुक देता है गर्मी के मौसम में इस तरह से ये नेक फैन का यूज किया जा सकता है किचन का काम करना काफी इजी हो जाता है इसके साथ किचन को इंदम नया लुक देने के लिए और बहुत सारे यूटेंस और स्पून्स बगईरा टांगने के लिए इस तरह से ये होलडर आ जाता है और वाल पर काफी मजबूती से ये स्टिक हो जाता है किचन को क्लीन करना काफी मुश्किल काम होता है उसको इजी करने के लिए ये क्लीनिंग स्पंच का यूज कर सकते हैं और यूज एंद थ्रो प्रोडेक्ट है ये चोटे साइज के कपड़ों को बहुती सेफ तरीके से सुखाने के लिए इस तरह से ये बकेट का यूज किया जा सकता है इसको आप बालकनी या फिर अपनी छट पर भी हैंक कर सकते हैं बहुत सारा सामान इसमें आ जाता है धूल गंदगी को बहुती इजी तरीके से साफ करने के लिए ये क्लीनिंग जैल का यूज किया जा सकता है इसको आप कार, कम्प्यूटर या फिर अपने छुटे मुटे इलेक्ट्रोनिक सामान को भी क्लीन करने के लिए इसका यूज कर सकते हैं कीचन की क्लिनींग करना हूँ या फिर बातरूम की क्लीनिंग इस तरह से ये electronic brush की help से आपि उसको काफी easy तरीके से कर सकते हैं सब्जियों का छिलका निकालना हूँ या फिर fruits का इस ph humility की help से काफी easy तरीके से आप कर सकते हैं चालड बनाने के लिए भी काफी यूसफुल रहता है यह काफी शार्प ब्लेट के साथ यह आता और बहुत सारे साइज में भी यह मिल जाता है सबजियों को ड्रेन करने के लिए इस तरह से ड्रेनर आ जाएगा इसमें आप वेजी टेबल पास्ता और फ्रूट्स वगारा को इसली ड्रेन कर सकते हैं चामलों को भी वाश करने के लिए इसका यूस किया जा सकता है बेडरूम और या पिर स्टेडी टेबल इस टेबल नम्प का यूज हर ज़गे किया जा सकता है देखने में भी काफी खुबसूरत लगता है और इसमें एक छोटा सा फोन होलडर भी दिया हुआ है तो ये थे Amazon के वो प्रोड़क्ट जिने आप लिंक पर जाकर Amazon शॉपिंग एप से बाइक कर सकते हैं और इसी तरह की और भी वीडियो मेरे चैनल पर अल्रेडी अप्लोड हैं महा जाकर उन्हें भी आप वाच कर सकते हैं जो अच्छी लगे तो उसको लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा वीडियो देखने के लिए थाइंक यू